सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Nilesh Kamble और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं how to repair Windows 10 without CD, DVD और USB ड्राइव। आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, cd नहीं है, DVD नहीं है और USB ड्राइव भी नहीं है, कोई भी बूटेबल डिवाइस आपके पास नहीं है और फिर भी आपको विंडोज़ 10 को repair करना है, तो विंडोज़ 10 को repair कैसे हम लोग करते हैं यही हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। सो, आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पे मैं विंडोज़ 10 के रिलेटेड वीडियोस बनाते रहता हूँ। अगर आपको विंडोज़ 10 के रिलेटेड कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप इस चैनल को Subscribe कर सकते हैं और बेल आइकन को भी प्रेस आपको करना है ताकि मेरी फ्यूचर वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। विंडोज़ 10 को repair करने के लिए पहले तो हम लोगों को विंडोज़ 10 को अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। अभी रीस्टार्ट करने के लिए कुछ ऑप्शंस हम लोगों को ट्राई करने हैं। पहला ऑप्शन, अगर आपका कंप्यूटर चालू हो रहा है, मतलब आप लॉगिन कर पा रहे हैं और फिर भी आपको उसको repair करना है विदाउट CD विदाउट DVD, कुछ ना कुछ आपके कंप्यूटर में इश्यूज़ है, करप्ट हो गया है फाइल्स और किसी ने रिकमेंड किया है कि आपको आपका कंप्यूटर जो है वो repair करना पड़ेगा। सो, इस टाइम हम लोग कैसे इसको रिस्टार्ट कर सकते हैं? सो, पहले हम लोगों को लॉगिन स्क्रीन पे जाना पड़ेगा। लॉगिन स्क्रीन पे हम लोगों को आना है। सो, यहाँ पे लॉगिन स्क्रीन है हमारा और यहाँ पे आपको पावर का ऑप्शन दिख रहा है। अभी यहाँ पे पावर के ऑप्शन में हम लोगों को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद रीस्टार्ट पे क्लिक करना है। लेकिन सुनो सुनो सुनो, रीस्टार्ट पे क्लिक करने से पहले हम लोगों को प्रेस करना है शिफ्ट की। अभी शिफ्ट की प्रेस करके रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। अभी फिर से मैं इस रीस्टार्ट एनी वे पे भी क्लिक कर दूंगा और देखते हैं हमें क्या रिजल्ट मिलता है। सो शिफ्ट की प्रेस करके हम लोग इस ऑप्शन में आए हैं। ये ऑप्शन हम लोगों को मिल गया ट्रबल शूटिंग का। सो, अभी यहाँ पे मैं ट्रबल शूट पे क्लिक कर दूंगा और ट्रबल शूट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से रीसेट दिस पीसी पे क्लिक कर दूंगा। अभी यहाँ पे तरह तरह के ऑप्शंस और भी हैं, एडवांस ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे हम लोग और जैसे हम लोग repair करना चाहते हैं, सपोज startup repair करना चाहते हैं तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है। कमांड प्रॉम्प्ट से कुछ कमांड हमारे पास है, उसको हम लोग अगर यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से हम लोग को repair करना पड़ेगा। सिस्टम रिस्टोर अगर हम लोग करना चाहते हैं तो सिस्टम रिस्टोर पे क्लिक करना पड़ेगा और सिस्टम इमेज रिकवरी पे अगर हम लोग, हमारे पास कुछ इमेज फाइल है जिसके हेल्प से हम लोग इमेज रिकवरी कर सके तो इसको हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। अभी दूसरी मेथड से हम लोग कैसे एडवांस ऑप्शंस में आ सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। मैं यहाँ पे बैक पे क्लिक करूँगा, फिर बैक पे जाऊँगा और and exit and continue to Windows 10 पे क्लिक कर दूंगा। सो, अभी हम लोग सेकेंड ऑप्शन देखेंगे। अगर आपका कंप्यूटर बूट नहीं हो रहा विंडोज़ 10 में, सो हम लोग कैसे उसको एडवांस ऑप्शंस में लेके जा सकते हैं। सो, आपको जैसे ही कंप्यूटर आपका जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे ही विंडोज़ बूट स्क्रीन पे आता है, मैं आपको बताता हूँ कि कौन से विंडोज़ की बूट स्क्रीन है। सो यहाँ पे ये जो स्क्रीन है वो बूट स्क्रीन हम लोग बोल सकते हैं। अभी कंप्यूटर बूट हो रहा है तो इसी टाइम पे आपको शटडाउन की या फिर रीस्टार्ट की प्रेस करना है और बूट प्रोसेस जो है उसको इंटरप्ट करना है। अभी देखो ये पहली बार ही हम लोगों को Repair ऑटोमेटिक मोड पे लेके गया, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम में इसको नहीं देख सकते तो आपको दो बार ऐसे रीस्टार्ट करना है कंप्यूटर और फिर थर्ड टाइम आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा। automatic repair वाला ऑप्शन जो है आपको थर्ड टाइम में दिखाई देगा। सो, मैं आ गया अपने automatic repair के स्क्रीन पे। अभी मैं इसको एडवांस ऑप्शंस पे क्लिक कर दूंगा और एडवांस ऑप्शंस पे ट्रबल शूट ऑप्शन हम लोगों को दिखाई दे रहा है। सो ट्रबल शूट पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे भी रीसेट दिस पीसी है। अभी रीसेट दिस पीसी जो ऑप्शन है यहाँ पे दो ऑप्शन हम लोगों को दिखाई देते हैं, keep my files and remove everything. Keep my files will remove apps and settings but keeps your personal files. जो भी एप्लीकेशंस हैं, जो भी सेटिंग्स है हमारे कंप्यूटर में, एप्लीकेशंस मतलब सपोज आपने कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके रखा है like Photoshop, Adobe Premiere Pro या फिर कोई ऐसा software M S Office, Tally हो गया, जो भी एप्लीकेशन जो भी सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में है वो डिलीट हो जाएगा और फिर आपके जो पर्सनल फाइल्स है वो वैसे ही रहेंगे। और दूसरा ऑप्शन जो है वो रिमूव एवरीथिंग वाला, वो जो ऑप्शन है वो आपके एप्लीकेशंस, आपके पर्सनल फाइल्स सभी को रिमूव कर देगा और आपको एक फ्रेश इंस्टॉलेशन मिलेगा। आपका जो विंडोज़ है वो रिपेयर होके आपको एक फ्रेश विंडोज़ 10 मिल जाएगा। सो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा कीप माई फाइल्स वाला ऑप्शन, क्योंकि मुझे फाइल्स चाहिए इस रिपेयर मोड पे। सो मैं कीप माई फाइल्स का ऑप्शन सिलेक्ट करूँगा और फिर यहाँ पे दो ऑप्शन मुझको दिखाई दे रहे, क्लाउड डाउनलोड और लोकल रीइंस्टॉल। क्लाउड डाउनलोड मतलब आपका जो विंडोज़ 10 है वो इंटरनेट से डाउनलोड होगा, इसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन लगेगा, माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से वो डाउनलोड होगा और फिर इंस्टॉल होगा। जो भी अपडेटेड वर्जन है वो आपको मिल जाएगा। लेकिन ये लोकल रीइंस्टॉल जो है ये ऑप्शन हम लोगों को विंडोज़ 10 जो है वो हमारे कंप्यूटर पे जो इमेज है विंडोज़ 10 का वही यूज़ करेगा, वही अपडेट्स यूज़ करेगा और इसको रीइंस्टॉल कर देगा। सो, अगर आपको लेटेस्ट वर्जन चाहिए विंडोज़ 10 का तो आप क्लाउड डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए फोर जी बी का डेटा आपको लगेगा। अगर फोर जी बी का डेटा आप यूज़ कर सकते हो तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, लेकिन इसके लिए टाइम भी उतना ही लगेगा।
और जो टाइम है वो इंटरनेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड है। फिर आपका डिसीजन है आपको क्या करना है। मैं फ़िलहाल तो लोकल री इंस्टॉल करूँगा, लोकल री इंस्टॉल पे क्लिक कर दूंगा और फिर यहाँ पे कुछ चीज़ें तैयार हो रही है, गेटिंग थिंग्स रेडी। अभी देखो जो भी सेटिंग्स हम लोगों ने किया है वो यहाँ पे ऑप्शंस दे रहा है हम लोगों को कि this can't be undone, make sure your device is plugged in, this may take a while. मतलब आपका अगर लैपटॉप होगा तो उसको पावर केबल से कनेक्ट कर दो क्योंकि इसके लिए थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। Resetting will change settings back to their defaults, keep personal files, reinstall Windows from this device, remove all apps and programs that didn't come with this PC. जो भी प्रोग्राम्स और एप्लीकेशंस इस पीसी के साथ नहीं आए हुए हैं वो सभी के सभी डिलीट हो जाएंगे और आपको फिर से उनको इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो, यहाँ पे मैं रीसेट पे क्लिक कर दूंगा और रीसेट पे क्लिक करने के बाद रीसेट प्रोसेस चालू हो जाएगा। सो, अभी आप देख सकते हैं कि वन परसेंट कंप्लीट हो चुका है। मेरा टाइम अभी इलेवन एटीन ए एम है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसको कितना टाइम लगा ताकि आपको भी एक अंदाज़ा हो जाए कि रीसेटिंग दिस पीसी के लिए कितना टाइम लगता है। सो, मेरा कंप्यूटर रीसेट हो चुका है, रिपेयर हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर जो है वो रिमूव हो चुके हैं। अभी यहाँ पे मुझको कोई भी आइकन नहीं दिखा रहा है, प्रॉपरली आइकन नहीं दिखा रहा है, सिर्फ शॉर्टकट दिखा रहा है, लेकिन एक प्रॉपर आइकन यहाँ पे नहीं दिखा रहा। यहाँ पे एज आप देख सकते हैं, ये जो एज है वो तो ब्लैंक ही हो गया है, एज भी यहाँ से रिमूव हो गया है और बहुत सारे एप्लीकेशंस यहाँ से रिमूव हो चुके हैं। पर्सनल फाइल जो है वो मेरी वैसे की वैसे है। तो आप इस तरीके से कंप्यूटर को रिपेयर कर सकते हैं। नॉर्मली इसके लिए मुझे टाइम लगा 20 से 25 मिनट, आपके कंप्यूटर के परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड है और इंस्टॉल एप्लीकेशंस जो भी आपके कंप्यूटर पे है उसके ऊपर डिपेंड है कि इसको कितना टाइम लगता है री इंस्टॉल होने में, रिपेयर होने में। सो ये एक तरह से रिपेयर ऑप्शन और री इंस्टॉलेशन का ऑप्शन ही है, आप इसको ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी कर देना।